Be focussed be alert में मैं अली आपका स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे विश्व के तीन प्रसिद्ध असफल भविष्यवाणियों के बारे में। सच्चा रास्ता। ताइवान के धार्मिक नेता Hon Ming Chen ने चेन ताओ या True way नामक एक धार्मिक आंदोलन की शुरुआत की, जिसमें ईसाई धर्म, बौद्ध धर्म, यूएफओ साजिश के सिद्धांतों और ताइवान के लोक धर्म के तत्वों का मिश्रण था। चेन ने ये बात फैला दी कि भगवान 25 मार्च 1988 को अमेरिकी टीवी चैनल 18 पर प्रकट होंगे और ये घोषणा करेंगे कि वह अगले सप्ताह चेन के समान भौतिक रूप में पृथ्वी पर उतरेंगे। इसके अगले साल उन्होंने भविष्यवाणी की कि लाखों शैतान आत्माएं बड़े पैमाने पर बाढ़ के साथ मानव आबादी के बड़े पैमाने पर विनाश का कारण बनेंगी और उनके अनुयायियों को भगवान बादल रूपी अंतरिक्षयान में बिठाकर बचा लेंगे। जैसा कि हम जानते हैं कि उनकी ये भविष्यवाणियां पूरी तरह से असफल हुई। मिलरवाद। धार्मिक नेता विलियम मिलर ने 1831 में प्रचार करना शुरू किया कि दुनिया का अंत 1843 में यीशु मसीह के दूसरे आगमन के साथ होगा। उन्होंने अपनी इन बातों से अपने 1 लाख अनुयायियों को आकर्षित कर लिया। उनके ये अनुयायी ये मानने लगे कि उस विशेष दिन उन्हें स्वर्ग ले जाया जाएगा और जब वो विशेष दिन आया और उनकी भविष्यवाणियां सच साबित नहीं हुई तो मिलर ने दोबारा से गणना की और अपने अनुयायियों को बताया कि दुनिया वास्तव में 1844 में ख़त्म हो जाएगी। और इसके बाद उनके अनुयायी दुनिया के ख़त्म होने तथा अपने स्वर्ग जाने का बेसब्री से इंतजार करने लगे, पर वैसा कुछ नहीं हुआ। लीड्स की पैगंबर मुर्गी। 1806 में इंग्लैंड में एक पालतू मुर्गी अंडे देती हुई दिखाई दी, जिस पर संदेश लिखा हुआ होता था, मसीहा आ रहा है। कथित तौर पर बड़ी संख्या में लोग मुर्गी को देखने के लिए आने लगे और आने वाले जजमेंट डे के बारे में सोच सोचकर निराश होने लगे। बाद में जल्द ही पता चल गया कि अंडे वास्तव में भविष्य सूचक संदेश नहीं थे, बल्कि ये उनके मालिक का काम था जो अंडों पर कोरोसिव इंक से संदेश लिख देता था और उन अंडों को उस बेचारी मुर्गी के शरीर में दोबारा डाल देता था और इस तरह वह काफ़ी लोगों को काफ़ी दिनों तक बेवकूफ़ बनाता रहा। वीडियो में दिए गए घटनाओं से आपको भी अंदाज़ा हो गया होगा कि हमें भी फ्रॉड बाबाओं की प्रिडिक्शंस को मानने से पहले हमें उनके द्वारा बताए गए बातों की जांच पड़ताल ज़रूर कर लेनी चाहिए। आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगली किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।